हेलो दोस्तों, आज के दिन हम बात करने वाले हैं Tata steel limited fully paid order shares के बारे में। आप कह सकते हैं टाटा स्टील के बारे में। तो जहां टाटा स्टॉक के बाकी स्टॉक बहुत ही अच्छी पॉजिटिविटी के साथ चल रहे हैं, वहीं टाटा स्टील इसका नेगेटिव चल रहा है और गिरावट के अंदर हमें देखने को मिला है। लगभग 1248 पे ट्रेड कर रहा है और लगभग चार परसेंट का नुकसान है आज के दिन। और।
बात करी जाए इस कंपनी के बारे में तो यहाँ पर कंपनी के रिलेटेड बहुत ही बढ़िया न्यूज़ हमें देखने को मिली है पिछले कुछ टाइम से। और बात करेंगे इसके analysis, न्यूज़ अपडेट सभी के बारे में इस वीडियो के अंदर बात कर रहे हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दीजिए। बात कर लूँ अगर मैं कंपनी की तो बहुत ही बेहतरीन कंपनी का परफॉर्मेंस देखने को मिला है पिछले कुछ क्वार्टरली बेसिस पे। तो हमें लगता है आने वाले टाइम में इसके अंदर थोड़ा सा फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकता है। बाकी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी हमें लगता है ओवरऑल हो चुकी है और थोड़े से वक्त के बाद अगर हम analysis करके देखते हैं तो कंपनी एक वेल्ड मैनर में देखने को हमें आसानी से मिल जाती है, जिससे इसका जो परफॉर्मेंस है और ज़्यादा निखर के देखने को मिलता है। और अगर कंपनी के एनालिटिक या बात करूँ बिजनेस के बारे में तो बहुत ही ज़्यादा कंपनी के पास मार्केट कैप है और अच्छा खासा मोनोपोली मार्केट जो इनका बिजनेस है उसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है। तो आज का वीडियो हम ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। Thank.